जय श्री राधे। आप हनुमान जी की सेवा पूजा करते हैं, राम जी का स्मरण करते हैं। वास्तव में हनुमान जी जो हैं वो राम जी के प्रधान सेवक हैं। हनुमान जी प्रभु नहीं हो सकते, भगवान नहीं हो सकते। हनुमान जी के द्वारा राम जी को प्राप्त किया जा सकता है। और यदि कोई राम जी को नहीं भी जानता है और हनुमान जी की प्रभु मानकर उपासना करता है तो हनुमान जी उसकी उपासना को स्वीकार करके, उसको परिपक्व करके उसको राम के चरणों में ही समर्पित करते हैं। और हनुमान राम की उपासना करने से बहुत अधिक प्रसन्न होते हैं। आप हनुमान की उपासना ना भी करें, राम की उपासना करें तो हनुमान जी प्रसन्न होते हैं और आपका ध्यान रखते हैं। इसलिए जो आप कर रहे हैं उसमें कोई बाधा नहीं है। आप हनुमान जी को भोग भी लगाएं तो पहले राम जी को भोग लगाएं, उसमें तुलसी डाल के राम जी को भोग लगाएं, फिर वो राम जी का प्रसादी हनुमान जी को भोग लगाएं, फिर वो हम सब आप लोग पाएं। तो यही विधि है। हनुमान जी इष्ट हो सकते हैं लेकिन ईश्वर नहीं है। हनुमान जी ईश्वर के परम दास हैं, परम वैष्णव हैं, परम दास्य भक्त, दास्य भक्ति का एकमात्र उदाहरण है विश्व में। दास्य भक्ति, सेवा भक्ति, भक्ति जो हनुमान जी ने की है वह अप्रतिम है। इसलिए हनुमान जी का भी आप पूजा करें, राम जी की स्तुति करें, हनुमान जी की स्तुति करें, राम नाम का जप करें, यह अच्छा ही है, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। रही सदगुरु की बात, तो आपको ऐसे गुरु की तलाश रखनी चाहिए जो राम उपासक हो, रामानंदी संप्रदाय से हो, वो ही आपके गुरु हो सकते हैं, तभी अच्छा रहेगा, क्योंकि रामानंद संप्रदाय में ही राम उपासक हैं और राम इष्ट हैं। दूसरी संप्रदाय में, रामानुज संप्रदाय में लक्ष्मी नारायण उपासक हैं। आपको वृंदावन में भी राम उपासक बहुत संत वैष्णव गुरुजन हैं, अयोध्या में भी हैं। अभी गुरु धारण की बहुत जल्दी ना करें, पहले आप अपने अंदर योग्यता ले आएं, क्योंकि गुरु धारण करना है जैसे किसी बच्ची की शादी करना। बारह साल में किसी बच्ची की शादी कर देंगे तो वो परेशान होगी, माँ बाप भी परेशान होंगे।
अभी परिपक्व होइए, स्तुति कीजिए और श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम का जप करिए। बहुत अच्छा हो आपके आसपास कोई संत या वैष्णव जो श्री राम जय जय राम जय राम जय जय राम का जप करते हों, उनसे कान में सुनकर ये नाम मंत्र ले लें। वो जप करते हैं, उनकी निष्ठा है, वो आपको कान में ये जप सुना देंगे, तब फिर आप इस जप को करेंगे। ये नाम जप होगा, नाम जप में शक्ति आ जाएगी, पावर आ जाएगी, उससे शीघ्र ही आपके अंदर योग्यता आ जाएगी। योग्यता आते ही धीरे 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 स्वाभाविक रूप से निगाह में रखिए, स्वाभाविक रूप से गुरुदेव मिल जाएंगे। गुरुदेव धारण करने में जल्दी बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि आजकल गुरुजनों का बाजार है। वो एडवर्टाइज करके गुरु दीक्षा देते हैं, पैसा लेके दीक्षा देते हैं, फ़ोन पर दीक्षा देते हैं। उन्हें केवल पैसा लेके अपने शिष्यों की संख्या बढ़ाने से मतलब होता है। न तो उन्हें भगवत प्राप्ति हुई है, न शिष्य को भगवत प्राप्ति होती है। ऐसे गुरुजनों से सावधान रहें। सभी ऐसे नहीं हैं, कुछ ऐसे हैं जो प्रचार में भी हैं। ऐसे गुरुजनों से सावधान रहना चाहिए, वो वास्तव में गुरुजन होने के काबिल ही नहीं है। तो आप ध्यान दें, धैर्य करें। ये एक ऐसा है कि अपने आप यदि हम में योग्यता आती है तो ऐसे बहुत उदाहरण हैं कि गुरुजन स्वयं शिष्य के पास पहुंच जाते हैं, बेटा क्या कर रहे हो तुम, कितना भजन करते हो, ठीक है कल आ जाना, हम तुमको दीक्षा देंगे। ऐसे बहुत से उदाहरण हैं। तो योग्यता पैदा करें, एलिजिबिलिटी पैदा करें, धैर्य से रहें, भजन करें निष्ठापूर्वक, भोजन की शुद्धि रखें, आचरण की शुद्धि रखें, सदाचार करें, प्याज लहसुन ना खाएं, मांस मदिरा का तो कोई सवाल ही नहीं है। सत्संग रखें, असत्संग से दूरी रखें, तो बहुत शीघ्र ही आपकी प्रगति होगी। जय श्री राधे, जय निताई।
बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल
हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल।
हरि बोल हरि बोल हरि बोल।